हमें जिस social creature evolve हुए हैं और एक लंबे समय तक कोई satisfying relationship जिंदगी में ना होना हमारे physical और mental health पे effect करती है इस वीडियो में हम इसी effect को देखेंगे, अकिलेपन में इंसान के desperate और radical experiences को witness करेंगे, उसमें फसे व्यक्ति के स्थिती से खुद को relate करेंगे ज्यादे तर लोगों की लखेलापन ज्यादे दिनों तक रहता नहीं है, it is temporary, लेकिन कुछ लोगों में ये काफी दिनों तक sustain करता है, और ये चीज़ उनके चाल चलन को ऐसा बना देता है कि बाद में उनका वहवार भी कारण हो जाता है, उनका अकेले होने का Travis जो टैक्सी ड्राइवर होता है, वो एक बहुत अलग और अजीब किसम का वेक्ति होता है, one of a kind, जो एक शहर में रात को टैक्सी चलाता है, और वो भी इस लेकियों की उसे नींद नहीं आती है, और वो लंबे समय वाला कोई काम खोज रहा होता है, रात के लिए, he is very alienated, वो लोगों से घिरा रहता है, फिर भी उसको कोई दोस्त नहीं होता है, वो रात को टैक्सी में बहुत लोगों को राइट देता है, लेकिन कभी अच्छे से पीछे मुड़ की किसी से बात नहीं करता है, वो most of the time चुप-चाप देखता रहता है, observe करता रहता है, चीजों को वो लोगों से एक normal relationship established नहीं कर पाता है, वो कोशिस भी करता है एक लड़की को डेट पे ले जाने के लिए, लेकिन वो लेके चल जाता पॉन धेटर, और यह वो जान बुच के नहीं करता, उसे genuinely नहीं पता रहता है कि ये सही idea नहीं है वो दिमाग से इतना isolated होता है बाकी लोगों से कि उसे civilized norms भी ठीक से पता नहीं होती है, वो अकेला शहर में ऐसे ही मढ रहता है, और अकसर वो शहर के उन रास्तों पे होता है, जहां प्रोस्टिटूशन, ड्रॉग्स, क्राइम, इन चीजों का स्ट्रीट में सीन रहता है, और इसलिए नहीं कि Travis को इन चीजों में इंट्रेस्ट होता है, बलकि उसे इन चीजों से नफरत होती है, वो ऐसे लोगों को खतम कर देना चाहता है, उसके अंदर इन चीजों को लेके प्रिजिडिस होता है, और उसका अकेलापन इस नफरत को और भी बढ़ा देता है, इस हद तक कि he becomes violently aggressive, अपने जिंदगी में एक सेंस देने के लिए वो खुद को एक यंग लड़की को प्रोस्ट्टूशन रैकेट से बचाने का मिशन एसाइन करता है, और वो इसके लिए मडर भी कर देता है, ऐसे देखो तो उस लड़की को बचा के वो कुछ गलत नहीं करता है, लेकिन खून करके वो खुद भी ऐसे लोगों में शामिल हो जाता है, वो भी low-life criminal ही बन जाता है जिससे उसे नफरत थी, ट्रेविस को realize नहीं होता है कि problem उसके अंदर है, अगर उसे शहर में सिर्फ ऐसी गलत चीज़े दिखाई देती है, वो क्योंकि वो सिर्फ उन streets में ही बार-बार जाता है, वो है जो अकेला है, और जब हम अपने अंदर के कमी को समस्या को देखनी पाते हैं, तो हमार जो self-destructive impulse होता है, वो बाहर के और जाता है, ऐसे लोगों को पता चल जाए कि उनके मरने का time हो गया है, तो वो खुद को मारने के बज़ाए बाहर जाके बाकी लोगों को मारेंगे, लेकिन ये एक viewpoint है, बहुत लोगों को Travis सही भी लगेगा, क्योंकि उस छोटी लड़की की जिन्दगी को बचा कि वो सही में बहुत अच्छा काम करता है, इस movie में एक से ज़्याद एथिकल स्टेंड़ पॉइंट है, और इसलिए Travis को एंटी हिरो के लिस्ट में क्लासिक्स में गिना जाता है,